Vyanjan Bhartiya के सभी दर्शकों को स्वप्निल वर्मा का बहुत बहुत नमस्कार। दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं सत्तू का ड्रिंक, मीठा भी और नमकीन भी। आज हम इसे चने के सत्तू से तैयार करेंगे। भाई, गर्मियों के मौसम में शरीर को बहुत ही ठंडक और ताजगी देता है ये हाई प्रोटीन ड्रिंक। इसे कैसे बनाते हैं चलिए बताती हूँ। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए चने का सत्तू, यानी कि भुने हुए चने का पाउडर। इसे आप मार्केट से भी ले सकते हैं, घर में भी तैयार कर सकते हैं। इस तरह का फुटेना चना जो मार्केट में इजीली मिल जाता है, आपने भी बहुत बार खाया होगा, स्नैक के तौर पर भी इसे खूब खाया जाता है। तो इस चने को छिलके सहित जब हम पीस के इसका पाउडर तैयार करते हैं तो हमारा चने का सत्तू बनकर तैयार हो जाता है। वैसे आप चाहे तो इसको इस तरह से छिलका रहित भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका भी पाउडर बना सकते हैं, लेकिन जब इसे छिलके समेत पीसा जाता है तो ये ज़्यादा गुणकारी बनता है। तो चलिए अब सत्तू का ड्रिंक बनाते हैं। तो एक बाउल में मैं लगभग 5 चम्मच भर के सत्तू लूँगी। ये खाने वाली चम्मच है जिसे हम नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं। एक गिलास में 2.5 चम्मच का हिसाब मैं रख रही हूँ, तो 5 चम्मच सत्तू मैं ले रही हूँ। अब इसमें हम थोड़ा पानी पहले ऐड करेंगे। पहले हम थिक पेस्ट बनाएंगे और पानी मैं ठंडा डाल रही हूँ, आप नॉर्मल रूम टेम्परेचर का भी ले सकते हैं। जब भी हम कोई स्लरी बनाते हैं या घोल बनाते हैं, पहले गाढ़ा ही बनाना चाहिए। एकदम से ज़्यादा पानी डाल देने से गुठलियाँ पड़ जाती हैं। तो देखिए, मैंने इसका इस तरह की कंसिस्टेंसी का एक पेस्ट तैयार कर लिया है। अब इसमें और पानी मैं ऐड करूंगी और इसकी कंसिस्टेंसी आप अपनी पसंद के अनुसार थोड़ा गाढ़ा या थोड़ा पतला रख सकते हैं। तो अभी मैंने थोड़ा सा पानी इसमें और डाल दिया है और एक बार फिर से इसे मिक्स करूंगी। बाकी पानी और भी इसमें डालूंगी, लेकिन वो गिलास में डालने के बाद। और अभी इसमें नमक, चीनी या कोई भी मसाला मैं नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि अब जो भी तैयारी होगी गिलास में जाने के बाद ही होगी। तो देखिए, ये घोल बनकर तैयार हो गया है। अब मैंने 2 गिलासें ली हैं और आधा आधा घोल मैं गिलासों में शिफ्ट कर देती हूँ। तो जितना घोल मैंने तैयार किया था उसे 2 गिलास आधी आधी भर चुकी हैं। इसे पूरा भी भरेंगे, लेकिन बाद में, पहले कुछ और तैयारी कर लेते हैं। तो अब शरबत बनाते हैं। सबसे पहले मीठा वाला। तो मीठा वाला बना रहे हैं तो मीठा तो डालना पड़ेगा। मैं 1 चम्मच भर के पिसी शक्कर डाल रही हूँ। आप मिश्री भी डाल सकते हैं, चीनी आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं, पर मेरे हिसाब से एक गिलास में 1 चम्मच भर के शक्कर काफ़ी है। इसके बाद मैं थोड़ा सा भुना जीरे का पाउडर इसमें डाल रही हूँ। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा काला नमक। चुटकी चुटकी भरी सारे मसाले मैं इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि ये मीठा शरबत है। अब एक गिलास शरबत में आधा नींबू का रस मैं निचोड़ रही हूँ। बड़े साइज़ का नींबू है तो मैं आधे नींबू का रस डाल रही हूँ, छोटा सा नींबू है तो पूरा भी डाल सकते हैं। वैसे ये भी आप अपने स्वाद अनुसार ही डालिए।
अब हम इस पर थोड़ा सा और पानी डालेंगे जिससे कि ये गिलास भर जाए। अब इसके बाद बस सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, मिनटों में तैयार हो गया ज़बरदस्त स्फूर्तिदायक ड्रिंक। गर्मियों के मौसम में बहुत पसीना आ रहा हो या आप धूप में काम कर रहे हो घंटों से, एक गिलास ऐसा ड्रिंक पियेंगे तो शरीर में एकदम से ठंडक और ताजगी आ जाती है। तो चलिए अब Namkeen Sattu Drink बनाते हैं। उसके लिए थोड़ा सा मैंने काला नमक डाल दिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा सादा नमक भी डालेंगे। मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ, आप जो नमक खाते हैं वो आप डाल सकते हैं। ये भी हम चुटकी भर ही इसमें डालेंगे। और इसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज। इससे स्वाद भी बहुत अच्छा आता है और ये लू से बचाने का काम भी करती है गर्मियों के मौसम में। तो प्याज अगर आप खाते हैं तो इसमें डालिए ज़रूर। थोड़ी सी पुदीना की पत्ती मैंने काट के इसमें डाली है। आप पुदीने की चटनी बनाकर भी डाल सकते हैं, पर मुझे इस तरह से कटी हुई पत्तियां ज़्यादा अच्छी लगती हैं। अब मैं इसमें डालूंगी चुटकी भर काली मिर्च। इसमें हरी मिर्च भी लोग डालते हैं, आप चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन हरी मिर्च कई बार मुंह में आती है तो बहुत तीखी लगती है, इसलिए मैं तो काली मिर्च ही डालती हूँ। अब इसमें भी हम आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे। नींबू का रस आप अपनी पसंद के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जैसा खट्टा पसंद है वैसा आप डालिए। और बस इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें भी हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे जिससे कि हमारी ये गिलास भर जाए। कंसिस्टेंसी जैसे मैंने आपको बताया, आप अपने हिसाब से पतली या गाढ़ी रख सकते हैं। बस अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और लीजिए, ये हमारा नमकीन वाला Sattu Drink भी बनके तैयार हो चुका है। दोस्तों, स्वादिष्ट Sattu Drink अपने आप में एक औषधि भी है। कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। डायबिटीज़ के रोगी अगर हर रोज़ ये नमकीन वाला Sattu Drink पियेंगे ना तो शुगर भी कंट्रोल में रहती है।
तो लीजिए, मिनटों में तैयार हो गया है दोनों तरह का Sattu Drink, मीठा और नमकीन। इसे मैंने थोड़ी सी पुदीने के पत्ती से गार्निश कर दिया है। दोस्तों, अगर आज का व्यंजन पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन जरूर हिट करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। बेल आइकन को तो हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी तो आपको हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिल पाएगी। अगली कड़ी में फिर से मिलते हैं। नमस्कार।